BJP ने चार में से तीन राज्यों में जीत हासिल की है। इस जीत से BJP CM पद को लेकर मुश्किल में भी दिख रही है। तीन दिसंबर को आए नतीजों के बाद भी BJP नेतृत्व अब तक CM नाम को लेकर कोई फैसला नहीं कर पाया है। वहीं राजस्थान और छत्तीसगढ़ में नया खेल अब शुरू हो गया है, तो मध्य प्रदेश में भी टकराव देखने को मिल रहा है। क्या है पूरी खबर, देखते हैं ये रिपोर्ट।
राजस्थान में रिवाज कायम रखते हुए BJP ने जीत दर्ज की है, लेकिन पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे को लेकर BJP मुश्किल में है, क्योंकि वसुंधरा CM पद के लिए मैदान में उतर चुकी हैं, जिससे मोदी और शाह की चिंता बढ़ गई है। राजस्थान से लेकर दिल्ली में बैठकों का दौर जारी है। इधर मध्य प्रदेश में BJP ने बहुमत से जीत हासिल की है, लेकिन मौजूदा CM Shivraj Singh Chouhan के साथ इस रेस में कई और नाम शामिल हैं। केंद्रीय मंत्री Jyotiraditya Scindia का नाम भी CM रेस में है। इस दौर में केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर की दावेदारी भी मजबूत मानी जा रही है। चर्चा में कैलाश विजयवर्गीय से लेकर प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मा का भी नाम है। ओबीसी नेता के तौर पर प्रहलाद पटेल से लेकर आदिवासी नेता फग्गन सिंह कुलस्ते का भी नाम लिया जा रहा है। हालाँकि BJP ने कई मौके पर दिखाया है कि वो ऐसे नामों को सामने लाती है जिसकी कहीं चर्चा भी नहीं हो रही हो। छत्तीसगढ़ में भी BJP ने पीएम मोदी के नाम पर ही चुनाव लड़ा और जीत का श्रेय भी मोदी और मोदी की गारंटी को दी जा रही है। यहाँ रमन सिंह 2003 से लेकर 2018 तक BJP के मुख्यमंत्री रहे और इस बार भी चुनाव जीते हैं। हालाँकि BJP फिर से उन्हें मौका देगी, इस पर संशय बना हुआ है। मुख्यमंत्री पद के लिए प्रदेश अध्यक्ष अरुण साव का भी नाम आगे बढ़ाया जा रहा है। वो ओबीसी नेता है और ओबीसी समुदाय के साहू समाज से आते हैं। छत्तीसगढ़ में साहू समाज की आबादी करीब बारह फ़ीसदी है। केंद्रीय राज्य मंत्री रेणुका सिंह के नाम की भी चर्चा चल रही है। वो आदिवासी समुदाय से आती हैं और इस बार BJP ने उन्हें विधानसभा चुनाव लड़वाया। आदिवासी नेता लता उसेंडी का नाम भी दौड़ में बताया जा रहा है। अब सिर्फ़ तीन CM पद है, लेकिन दावेदार दो दर्जन से ज़्यादा हैं, जिससे मोदी और शाह की मुश्किलें बढ़ गई हैं। db live ki report.